गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं BBMKU यूनिवर्सिटी में जो भी छात्र छात्राएं पढ़ते हैं, आपका सेशन अगर यूजी सेम टू है, सेशन आपका 2020 से 23 है, तो आप सभी बच्चों को मैं आपको बताने वाला हूं कि इस वीडियो में कि आपका फॉर्म फिलअप और आपका एग्जामिनेशन कब तक हो सकता है, क्योंकि बहुत से छात्र छात्रा मुझे कमेंट करके पूछ रहे हैं कि सर यूजी सेम टू का एग्जामिनेशन कब हो सकता है, कब आपका जो फॉर्म फिलअप है वो कंप्लीट हो सकता है। तो आप सभी बच्चे वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और bell icon को प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी BBMKU के संबंधित कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आए तो सबसे पहले आपको अपडेट मिल सके। और एक बात आपको बता दूं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक telegram group का लिंक और एक फेसबुक पेज का लिंक मिलेगा, अगर आपका मन करे तो उस ग्रुप में जुड़ जाइए। इसके बाद BBMKU यूनिवर्सिटी द्वारा या फिर आप जिस भी कॉलेज में पढ़ते हैं BBMKU यूनिवर्सिटी अंतर्गत उस कॉलेज संबंधित कोई भी नोटिफिकेशन आएगी तो सबसे पहले आपको अपडेट हमारे telegram group पे भी और फेसबुक चैनल दोनों जगह मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप सभी बच्चे जैसा कि जानते हैं कि अभी यूजी सेम फोर का एग्जामिनेशन चल रहा है और यूजी सेम फोर का एग्जामिनेशन जब तक ख़त्म नहीं होगा तब तक आप सभी बच्चों का एग्जामिनेशन नहीं कंडक्ट किया जा सकता है। हाँ, अभी आपका फॉर्म फिलअप भरवाया जा सकता था, लेकिन BBMKU यूनिवर्सिटी इतना महान यूनिवर्सिटी कि इसके बारे में कुछ कहना ही नहीं है। ठीक है, तो आप सभी बच्चे फॉर्म फिलअप देखिए अब आपका जो भी हो सकता है वो 10 दिसंबर के बाद ही हो सकता है, क्योंकि जैक इंटरमीडिएट का भी एग्जामिनेशन है, मैट्रिक का भी एग्जामिनेशन है, वो डेट भी थोड़ा शायद एक्सटेंड हो सकता है, जिस कारण बस उम्मीद है कि आपका जो फॉर्म फिलअप है वो 10 तारीख तक में भी शुरू कर दिया जाए। ठीक है, किसी हालत में, क्योंकि देखिए अगर दिसंबर में आपका अगर फॉर्म फिलअप नहीं होगा तो आपका जो सेशन है एक ऐसे लेट चल रहा है, हर छः महीने में एग्जामिनेशन होना चाहिए, कंडक्ट होना चाहिए, लेकिन छः महीने में एग्जाम कंडक्ट आपके कभी नहीं होते। आप चाहे कोई भी सेशन सेमेस्टर चेक कर सकते हैं। लास्ट टाइम में आपके पास क्या होता है, आप सभी बच्चों के पास कि सेमेस्टर फोर फाइव सिक्स में जो रहते हैं जो बच्चे, उनको टाइम ही नहीं मिलता एग्जाम में पढ़ने के लिए। तो वही हर साल BBMKU का सिस्टम चला आ रहा है, कोई नई बात नहीं है। मैं ये दो हज़ार सोलह से दो हज़ार सोलह सेशन से देखते आ रहा हूँ, तो सोलह उन्नीस सेशन में यही हुआ था। पंद्रह सेशन में जो छात्र छात्र थे उनके लास्ट टाइम में BBMKU यूनिवर्सिटी जोड़ा गया था। ठीक है, बहुत से कॉलेज धनबाद के अंतर्गत, तो उनके साथ साथ ये प्रॉब्लम फेस किया जा रहा है। तो आप सभी बच्चों का जो फॉर्म फिलअप होगा वो अब दिसंबर में होगा, नवंबर में पॉसिबल नहीं है। और आपका जो एग्जामिनेशन होगा, देखिए दिसंबर में एग्जामिनेशन नहीं होने वाला, क्योंकि पच्चीस दिसंबर के बाद आपका कॉलेज बंद हो जाता है, पाँच छः या पाँच छः जनवरी तक शायद मैं भी मुझे क्लियर याद नहीं है। ठीक है, तो उसके बाद जो आपका एग्जामिनेशन होगा वो जनवरी में होने वाला है। तो आप सभी बच्चे जो भी यूजी सेम टू में, ठीक है, दिसंबर में एग्जाम होने के चांस बहुत कम है। अगर फॉर्म फिलअप होता है, ठीक है, तो फॉर्म फिलअप दस दिसंबर तक या पंद्रह दिसंबर हो जाता है तो मे भी चांसेस है, वरना उसका भी कोई उम्मीद नहीं है। तो आप सभी बच्चे घबराएं नहीं, आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखें। और अगर आपका सिलेबस देखिए कंप्लीट हो चुका है तो बहुत अच्छी बात है, आप यूजी सेम थ्री की तैयारी शुरू कर दीजिए। ठीक है, मार्केट में विद्या गेस पेपर आया हुआ, अगर कोई बच्चे पढ़ना चाहते हैं तो यूजी सेम टू तैयारी अगर जिन्होंने क्लास नहीं किया है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, आप विद्या के पेपर ले लीजिए, उससे पढ़ लीजिए। और जो भी आपका ऑनर्स पेपर है, जेनरिक पेपर, जिसका भी सब चीज़ का मार्केट में अवेलेबल है, आप उससे क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो आप सभी बच्चे जो भी B M U U sem two में है तो उनका जो एग्जामिनेशन होगा वो अब जनवरी में होने का उम्मीद हो रहा है, क्योंकि देखिए दिसंबर एग्जाम कंडक्ट होने का कोई चांस ही नहीं, क्योंकि कोई भी कॉलेज खाली ही नहीं रहेगा तो आप एग्जामिनेशन कहाँ दीजिएगा, ठीक है। तो ये थी बच्चों आप सभी छात्र छात्राओं के यूजी सेम टू संबंधित जानकारी। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, कैसा लगा वीडियो कमेंट में जरूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो पे।